और लास्ट क्लास के अंदर मैंने आपको देखो ये सिखाया था, सबने निकाल निकाल के भी दिखाया था सीवीएफ की टेबल। ये देखो, ये बताया तो था पीवीएफ सीवीएफ, ये क्या निकाला था फिर, वो फिर ध्यान नहीं दिया होगा। चलिए चलिए कोई बात नहीं, फटाफट आगे चलते हैं। चलिए सेकंड सवाल, एक और फॉर्मूला लिख लीजिए, अभी लिख देंगे सर। आर के ग्राफ ट्वेल्व आगे ना 1.2 लिखना है। यस, क्या पूछ रहे हैं बच्चे भाई? अभी डाउट तो किसी का लूँगा नहीं मैं, डाउट लूँगा मैं 9 बजे। कह रहे हैं C V A F sir R के जगह पे 1.2 आएगा। पीछे क्वेश्चन में आर के जगह पे 1.2 कुछ गलत ले लिया क्या? मैंने तो लिखा ही नहीं यहाँ पे। ये बच्चे कह रहे हैं कि आर की जगह पे 1.2 आएगा, पता नहीं। चलिए छोड़िए, हटाइए। कहता है mister Ram won a prize, एक प्राइज लेता है वो, और प्राइज लेगा तो पॉइंट नंबर 1 कहता है कि टुडे, आज उसे मिलेगा 1,10,000। दूसरा पॉइंट कहता है, सेकंड पॉइंट कहता है कि आज 10,000 नहीं लेना तो उसको लेना है 10,000 रुपए। आ आपका 10,000 रुपए मिलेगा फॉरएवर के लिए, आगे से फ्यूचर में मिलेगा उसको फॉरएवर। तीसरा पॉइंट कहता है सर कि अगर उसे एन्युटी मिलता है 15,000 रुपए at the end of each year, आपका 10 ईयर तक, यानी टेंथ ईयर में, कितने मिल रहे हैं उसको? यानी सवाल देखो, एक हमने फर्स्ट सवाल किया था जिसके अंदर उसे आज पैसे दे दिए जाए और कुछ पैसे बोलते हैं हम किस्तों में दे दिए जाए, याद आया होगा हंड्रेड हंड्रेड वाला था, उसको किस्तों में दे दिया जाए तो क्या होगा। तो ऐसे पॉइंट में क्या कर रहे थे हम, सभी का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते थे और एक तरीके से ईएमआई निकाल लेते थे और सबको टोटल कर लेते थे और वैल्यू ज्यादा बनेगा, जैसे कि हमने सवाल नंबर वन पहले किया था। तो इसको कह, कहा गया कि आप एक काम करो, एक लाख दस हजार रुपए ले लो, या आप पूरी जिंदगी तक लेते रहो कितना, दस दस हजार रुपए तक। फॉर एवर एक वर्ड है, फॉर एवर का मैंने इसलिए लिखा, फॉर्मूला भी मैं लिखूंगा। या बोला गया आप पंद्रह हजार रुपए कितने सालों तक ले लो, कितने सालों तक ले लो पंद्रह हजार रुपए, दस साल तक, यानी उसे हर साल हर साल पंद्रह पंद्रह हजार मिलेगा। तो हम कैसे डिसाइड करें, आपको प्राइस दिया गया है, सपोज करो आपको एक प्राइस है, आज ले लो आप एक लाख दस हजार, या फिर आप दस हजार रुपए फॉर एवर, फॉर एवर में भी टाइम बीइंग होता है कि इसका लाइफ क्या है, या फिर आप पंद्रह हजार दस सालों तक ले लो। तो आप कैलकुलेट करोगे पंद्रह हजार दस सालों तक लेते हैं तो डेढ़ लाख तो होता है, लेकिन उसका प्रेजेंट वैल्यू तो अलग होगा ना, क्योंकि डेढ़ लाख मिलेगा दस साल के बाद धीरे धीरे करके, लेकिन उसकी आज के टाइम पे वैल्यू कितनी है वो देखनी होगी। क्या कह रहे हैं बच्चे, मैं भी वही पूछ रहा हूँ, बारह परसेंट ही बच्चे क्या पूछ रहे हैं, पिछले क्वेश्चन में उलझे हुए हैं, अभी मैं बाद में लूंगा हैंड रेज, मैंने कुछ तो किया ही नहीं है यहाँ पे। आप ये तो नहीं सोच रहे इसका फॉर्मूला इधर है, पता नहीं यहां वो दिमाग लगा के बैठे होंगे, हटा दो इसे, अभी बाद में देखते हैं, पहले इसका निकाल लेते हैं आंसर। सर इसको सॉल्व करने की नो नीड, कोई एडजस्टमेंट लगेगा नहीं, कोई एडजस्टमेंट नहीं लगेगा। अब ध्यान देना एक न्यू फॉर्मूला, अगर फॉरएवर की बात करें सर, अगर फॉरएवर की बात करें तो हम क्या करते हैं, जो उसको एनुअल अमाउंट मिलेगा कैश इनफ्लो, जो एनुअल मिलेगा डिवाइडेड बाय रेट। तो सर यहां पे कैश इनफ्लो कितना है दस हजार, रेट दस परसेंट जीरो पॉइंट वन, तो कितने बनते हैं, यानी फॉरएवर ये दस हजार दस हजार करके एक लाख रुपए ही रिसीव कर सकता है टोटल मिला के इनफ्लो। तो अगर मैं पहले और दूसरे प्लान में कंपेयर करूं कि भैया आज एक दस मिल रहा है और इसमें फॉरएवर में टोटल कितना मिल जाएगा आपको एक लाख, तो अभी तक तो यही बेहतर है। अब एक तीसरा प्लान और है, तीसरे प्लान के अंदर क्या बोला गया कि सर आपको हर साल देंगे हम पंद्रह पंद्रह, यानी पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। तो बताइए कौन सा मेथड लग रहा है? प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, और प्रेजेंट वैल्यू भी वो भी किससे? एन्युटी से, ठीक है ना। तो यहाँ पे formula present value is equal to annuity into में क्या करते थे? सीवीएफ नहीं, प्रेजेंट वैल्यू में, वो फ्यूचर वैल्यू में सीवीएफ होता है, पीवीएएफ, आर और एन। तो sir present value is equal to annuity कितना है? पंद्रह हजार। सर पीवीएएफ को कैसे निकाला जाए? भैया जिन बच्चों को नहीं आ रहा ये पीवीएफ या सीवीएफ निकालना, तो या तो दो ही तरीके हैं, या तो मैं टेबल प्रोवाइड कर दूं उनको, आप टेबल में से देख के लिख सकते हैं। दूसरा, पिछली क्लास में करा है तो एटलीस्ट कैलकुलेटर लेके बैठिए और जो मैंने बोला उसको निकालिए, क्योंकि हर बार वही चीज सिखाने में थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है। तो सर यहां पे क्या आएगा हमारा, कितने परसेंट है सर? इफेक्टिव टेन परसेंट, तो वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट वन कितनी बार करना है सर? एक बार हो गया। कितने साल के लिए? दस साल। दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, और जीटी करेंगे, क्या आ रहा है? Six point one, six point one four four, multiply कर दीजिए नाइन टू, तो सर ये पेमेंट आया। अब प्रेजेंट वैल्यू में एक जगह पे आपको एक लाख मिल रहा है, एक जगह पे ninety two thousand sixty, one sixty eight ही मिल रहा है, और एक जगह पे क्या मिल रहा है? टुडे। तो कौन सा ऑप्शन बेस्ट है? तो बोला जाएगा कौन है, कौन सा? तो सर ये वाला ऑप्शन बेस्ट है। आप टेन ईयर के अंदर देखिए, एक लाख रुपए फॉरएवर का मतलब, अब देखिए सिंपल सी बात है, फॉरएवर जब लिखा है ना तो कुछ बच्चे सोच रहे हैं जिंदगी भर मिलेगा, बस मरने से पहले तक, वो नहीं है। यहां उस रुपए की लाइफ दी गई है कि जो हमें दस दस हजार की किस्त मिल रही है और टेन परसेंट हो तो दस हजार रुपए एक तरीके से हमें मिल गया दस हजार, और उसका रेट अगर दस परसेंट है तो जितना अमाउंट हमने दिया होगा उसका दस दस परसेंट मिल रहा है हमें, सिर्फ ब्याज के तरीके से, एक तरीके से। तो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट कितना गया होगा, वो होगा एक लाख रुपए। प्रिंसिपल अमाउंट एक लाख रुपए कैसे? आपको हर साल मान लो ए, आपको कितना मिल रहा है, दस हजार मिलेगा, और किस रेट के हिसाब से इफेक्टिव हो रहा होगा, दस परसेंट के हिसाब से। तो आपने कितने पैसे जमा करवाए होंगे जो दस परसेंट के हिसाब से इतना मिल रहा है? तो ऑब्वियस सी बात है एक लाख के ऊपर आपको हर साल दस दस परसेंट मिलेगा, तो इसका तो आपका लाइफ ही एक लाख रुपए होगा, तो ये तो आपका रिजेक्टेड हो जाएगा। तो मैंने एक फॉर्मूला यहाँ पे लिखा है जिसके अकॉर्डिंग आपको इसको अप्लाई करना है, cash inflow divided by rate.
सेकंड केस क्लियर नहीं है। अरे मैंने सिंपल सी बात है, देखो फॉरएवर का मतलब आपकी किसी चीज की भी वैलिडिटी दी जाती है। मैं सिंपल सी बात करता हूं, सिम की वैलिडिटी मिलती है ना लाइफ टाइम, क्या वो लाइफ टाइम होता है? नहीं होता, एक महीने भी नहीं होता। जब तक रिचार्ज है ठीक है, नहीं तो बंद कर देते हैं सब कुछ। समझो आप जब सिम लेने जाओगे कितनी वैलिडिटी मिलेगी, तो क्या बोलेंगे वो, यानी जब तक आप उसमें सर्विसेज एक्टिवेट कराते रहोगे लाइफ टाइम। अब आपका है क्या यहां पे फॉरएवर का मतलब, आपको हर बार ये दस दस हजार रुपए फॉर एवर के लिए मिल रहा है और आपको मिल रहा है इस रेट के हिसाब से, यानी दस परसेंट के हिसाब से दस हजार, दस हजार मिल रहा है, तो वो कितने रुपए तक देगा? तो सिंपल सी बात है सर, अगर इनफ्लो आपका दस हजार आ रहा है, रेट ये है, तो आपका वैल्यू रहा होगा बन के कितना, एक लाख। जैसे ही दस साल बीतेंगे, दस साल बाद वो आपको देना बंद कर देगा। आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचे कि दस साल बाद भी मुझे मिलता, यानी इस दस हजार के मिलने की लाइफ दस साल है अगर आर पूछ लिया जाए तो। उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, जब भी फॉरएवर का क्वेश्चन आता है तो हम क्या करते हैं, cash inflow divided by rate कर देते हैं, जिससे हमारा आ जाता है। ठीक है ना, क्लियर है? बिल्कुल।